Hello friends, welcome my channel. आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और एकदम यूनिक रेसिपी लेके आई हूँ। आपने आज से पहले ये रेसिपी नहीं खाई होगी तो इसे बनाना आप ज़रूर अपने घरों में, सभी को पसंद आएगी। ये ऐसी रेसिपी है और अधिकतर अभी तक हम क्या करते थे, इसको फेंक दिया करते थे। बस आज उसी चीज़ की जो हम रेसिपी बनाएंगे, इतनी स्वादिष्ट बनेगी कि एक बार आप बना लेंगी तो आप इसको हज़ारों बार बना के खाएंगी और खिलाएंगी सभी को। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। उससे पहले आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने चैनल Radha ji की सिंपल फूड रेसिपीज़ में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें चैनल को भी। रेसिपी के लिए जो हमें पालक चाहिए रहता है, ढाई सौ ग्राम जो हमने पालक की गड्डी ली है। पालक को हम पत्ते पत्ते नहीं लेंगे, आधा आधा डंडी पे से तोड़ लेंगे, पर पूरी तरीके से इनकी जो है डंडी हम नहीं निकालेंगे, क्योंकि डंडी जो है बहुत ही इसकी नरम है, टाइट नहीं है बिल्कुल भी। तो हमें ऐसे ही सारे पालक को जो है साफ कर लेना है। उसके बाद इसको तीन चार बार पानी में निकालते हुए हम धो लेंगे, क्योंकि मिट्टी आती है खेत के पालक में, तो इस मिट्टी को निकालना ज़रूरी होता है, वरना जो हम चीज़ बनाते हैं वो किस किसी हो जाती है। धोने के बाद चलनी में रख देंगे, जो पानी निकल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, एक एक पालक हमें हाथों में लेते हुए सेट कर लेना है। जितना आपके हाथ में आ जाए उतना ले लें। फिर बीच में से कट लगा देंगे और दूसरी बार भी उसको हाथों में वैसे ही रख लेंगे जैसे पहले वाला रखा था। और इसको जो है बारीक बारीक पालक को हम काट लेंगे, बिल्कुल बारीक बारीक हमें जो है इस रेसिपी के लिए पालक चाहिए रहता है। सभी पालक की जो हम ऐसे ही काट लेंगे। हमने जो है सभी पालक काट लिया है, इसको एक कटोरी में निकाल लेते हैं हम। अब जो हम रेसिपी बना रहे हैं डंठल की, गोभी के डंठल की, ठीक है। आप सोच रहे होंगे डंठल की भी कोई रेसिपी बनती है भला, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। सभी लोग पूछेंगे आपने कैसे बनाई, इतनी टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, यकीन मानना। तो आप इसे ट्राई ज़रूर करना एक बार मेरे कहने पर, ठीक है। डंठल में से जो है डंडी डंडी इसकी हरी हरी निकाल लेंगे। गोभी का फूल का आप सब्जी वगैरह कुछ भी बना सकते हो। और डंठल निकालने के बाद डंडी को छील लेंगे, आप चाहो छीलने से भी छील सकते हो इसे। और हम जो है चक्कू से ही काट लेंगे, बहुत ही आसानी से इसके जो छिलका निकल जाता है, बहुत ही नरम होती है ये। वो बीच बीच का जो भाग है डंडी का वो हमें रखना है। वो ये इतना इसका छिलका निकल जाता है, इससे ज़्यादा दुगना इसका छिलका निकलता है और कम ये जो निकल के अंदर से तैयार होता है, ठीक है। इसकी जो है छोटी छोटी कटिंग कर देंगे हम, छोटे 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 छोटे, जितनी छोटी आप यहाँ कटिंग कर सको इन डंठल की उतनी छोटी कर लेना। सभी को आपको ऐसे ही काटना है यहाँ, छोटा छोटा बारीक बारीक। हमने जो है सभी डंठल हमारे काट लिए हैं, इन्हें भी एक कटोरी में हम निकाल लेते हैं। चलते हैं तो फिर अब जो है हमें क्या करना है, एक कटोरी दही लिया था मैंने यहाँ, दही में तीन कटोरी पानी डाल के उसकी छाछ बना लेनी है। आप इस जगह डायरेक्ट छाछ भी ले सकते हो और चार कटोरी के लगभग आप यहाँ छाछ ले लेना। और क्या करना है, इसमें जो एक चौथाई कप अब हम बेसन डाल देंगे, बेसन को छान भी लेना। और उसके बाद जो इसका घोल बना के हमें तैयार करना है। बिल्कुल भी ऐसा नहीं रहना चाहिए कि इसमें गुठले पड़ जाएं। मुझे क्या हाथ से ही करने की आदत है, हाथों को अच्छे से वॉश करने के बाद आप इसके बेसन के घोल को तैयार कर लें।
हाथों से जो है इसमें गुठले वगैरह नहीं पड़ते, वो बहुत ही जल्दी बेसन छाछ में जो है घुल जाता है। हमने घोल बना के तैयार कर लिया। गैस चलाकर हमने कढ़ाई रख दी और उसमें दो बड़े चमचा यहाँ ऑयल लिया है। रिफाइंड ऑयल लिया है मैंने, आप चाहो तो इस जगह सरसों का तेल भी ले सकते हो। ऑयल हमारा जब अच्छे से गर्म हो जाए तो एक चम्मच जीरा और आधी चम्मच यहाँ राई लेनी है, सरसों जिसे बोला जाता है। इन दोनों को अच्छे से चटकने देंगे हम। और यहाँ मैंने दो प्याज काट लिए बारीक बारीक। दोनों प्याज काटने के बाद बारीक को उसको भी इसमें ऐड कर देना है हमें। और यहाँ तीन चार हरी मिर्च भी हमें बारीक बारीक पहले ही काट के तैयार कर लेनी है, ठीक है। प्याज को हल्के हाथों से चलाते हुए सॉरी फ्राई कर लेंगे, हल्का कलर चेंज होने तक। और जो हमने मिर्ची काटी थी उनको भी इसमें डाल के हम फ्राई होने देंगे, जिससे कि प्याज भी कुरकुरी हो, मिर्ची भी कुरकुरी हो जाए। हमारी प्याज और मिर्ची अच्छे से फ्राई हो गई हैं, इतनी हमें ये करनी है, ज़्यादा नहीं करनी है। अब जो इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे हम, एक चम्मच जो है लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और आधी चम्मच के लगभग ही यहाँ धनिया पाउडर डाल रहे हैं हम। एक चौथाई चम्मच जो है इसमें हम गरम मसाला यूज़ कर रहे हैं और इन सभी को जो है चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम स्लो रखने के बाद ही आप इसमें मसाले डालें, वरना जो मसाले जल जाते हैं बहुत ही जल्दी से। वो बिल्कुल चमचे से अलटते पलटते एक सेकेंड में ही इन्हें भूनना है, ज़्यादा नहीं, बस। और जो हमने छाछ बना के घोल तैयार कर रखा था ना बेसन वाला, वो इसमें डाल देंगे। और घोल को डालने के बाद इसे अटारते रहेंगे, चलाते हुए मिक्स करते रहेंगे। अब मैं आपके लिए एक बात बता देना चाहती हूँ कि इसको आप चलाते रहें, क्योंकि ये छाछ जो है फट जाती है जब तक इसमें बॉईल अच्छी नहीं आ जाती, जब तक चलाते रहना है। ये डंठल की जो रेसिपी है ना, मैंने भी कभी नहीं बनाई थी, आपके लिए एक बात बता देती हूँ मैं। पर एक बार ऐसा हुआ था कि गोभी बहुत महँगी आ रही थी, आज से एक डेढ़ साल पुरानी बात है, तब मैंने ये ट्राई की थी रेसिपी फ्रेंड्स, क्योंकि जब गोभी इतनी महँगी थी उसके डंठल भी मैंने यूज़ में ले लिए थे। तो ये रेसिपी इतनी अच्छी बनी थी उस टाइम मुझे खाने के लिए भी नहीं मिली थी। बस वो वाला दिन है और आज का दिन है जब से ही हमारे घर में ये कढ़ी बनाई के इसकी खाई जाती है, बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और जब अच्छी बॉईल आ जाएगी इसमें तो उसके बाद जो है पालक इसमें डाल देना है हमें। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ नमक डाल दें। चलाते हुए इसे मिक्स कर देंगे। अब बस इसको खदकने देते हैं जब तक हम हमारी दूसरी चीज़ को तैयार कर लेते हैं। जो हमने डंठल लिए थे ना, उनका क्या करना है वो भी मैं अब आपको बताती हूँ। पर कढ़ी खदकेगी जब तक हम वो हमारा काम कर लेंगे। एक बर्तन ले लेना है, उसके बाद जो हमने यहाँ आधा कप के लगभग यहाँ बेसन लिया है और बेसन जो है हमने छान लिया है। और उसके बाद जो डंठल काट कर रख रखे थे ना, उन्हें भी इसमें हम डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच जो है हल्दी पाउडर लेना है हमें यहाँ। हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर लेंगे हम यहाँ। और हाफ टेबल स्पून ही हम यहाँ धनिया पाउडर लेंगे।
इसको भी इसी में ऐड कर देंगे हम। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ नमक ले लें और एक चौथाई चम्मच के लगभग जो है हींग लें। हींग का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है और नमक स्वाद अनुसार डाल के इस सभी को मिक्स कर दें और एकदम इसका हमें घोल बना के जो है तैयार करना है। मैं आपको बताती हूँ उसी कप के मेज़रमेंट से कि हमें यहाँ कितना पानी लगेगा। तो थोड़ा थोड़ा करके जो हम इसमें पानी डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे, क्योंकि एक साथ पानी डालने से क्या इसमें बिल्कुल गुठले से हो जाएँगे, वो फिर सीमेंट में नहीं आते हैं, इसीलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, गुठले मिटाते हुए इसके घोल बना के तैयार करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला, क्योंकि जो recipe बना रहे हैं उसके लिए बीच की कंसिस्टेंसी का घोल ही हमें चाहिए रहता है। और थोड़ा सा पानी यहाँ बचा है, बाकी सारा पानी हमने इस घोल में ऐड कर लिया है, डाल के यूज़ किया है मतलब। अब जो है ऑयल गर्म होने हमने रख दिया है, घोल हमारा बन चुका है डंठलों का, ऑयल हमारा जो अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब जो है इसके हम भजिए बना के तलेंगे। आप चाहो छोटे बड़े जैसे भी आपको भजिए बनाने हो वैसे बना सकते हो। मैं जो यहाँ छोटे छोटे भजिए इनके बना ले रही हूँ। एक बार में आपके जितने आ जाए ना, आप उसमें इतने ही डाल देना। और चलाते हुए मतलब इनको जो है हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। ये recipe आप फ्रेंड्स ट्राई करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और है ना, अब इसको चलाते हुए जो हमें फ्राई कर लेना है, अलटते पलटते अलटते पलटते तीन चार मिनट में ही करना है और मीडियम फ्लेम पे करना है, स्लो गैस पे नहीं, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे करेंगे, जिससे कि अंदर तक अच्छे से सिक जाए और ये एकदम सॉफ्ट जो हमारे पकौड़े बन के तैयार होते हैं, मतलब भजिए। पर आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, पर शायद आपके यहाँ इनको पकौड़े बोला जाता होगा, हमारे यहाँ इनको भजिए बोला जाता है जहाँ तक मुझे पता लगता है। और उसके बाद जो है वापस से दूसरे घने को भी हमें ऐसे ही तल लेंगे बिल्कुल, और जितने आ जाएं उतने आप डाल देना। मैंने यहाँ सभी को डाल दिया है, दो बार में यहाँ मैंने सेक लिया है, इन सभी को फ्राई कर लिया है। अलटते पलटते ये भी सेम वैसे ही तीन चार मिनट में हमें तल लेने हैं चलाते हुए, बिल्कुल भी चलाते हुए क्या करते हैं ना तो जल्दी हो जाते हैं। और ये भी हमारे सिक गए, हल्का कलर चेंज हो गया है इनका, और ये बहुत ही टेस्टी बने हैं। इनमें एक अलग ही अपना टेस्ट होता है, ये रूखे भी खा सकते हो आप, अच्छे लगते हैं। अब चलते हैं, हमारी वो जो पालक की कढ़ी बनाई थी वो भी आधी खदक चुकी है। तो अब क्या करना है, जो डंठल वाले जो भजिए हैं ना वो इसी में डाल देने हैं। आप सोच रहे हैं कि मैंने इतने कम भजिए क्यों डाले, तो मैं आपके लिए बता दूं कि मेरे बच्चों ने वेट ही नहीं किया और वो भूख लग रही थी उनको, तो वो पकोड़े ही खा गए, तो थोड़े से उन्होंने खा लिए थे इसलिए कम हो गए थे। बाकी इनको चलाते हुए मिक्स कर देंगे। और है ना, अब ये कढ़ी को थोड़ा और पका लेंगे हम पाँच छः मिनट और पकोड़े डालने के बाद, जिससे कि ये जो हमने भजिए बनाए हैं इसमें अच्छे से ये हमने जो कढ़ी बनाई है ना पालक की, वो इसमें अच्छे से हो जाए। इनका जो टेस्ट आता है ना फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा आता है। तो आप इस तरीके से कढ़ी एक बार ज़रूर बनाएं पालक की, साथ के साथ ही डंठल वाले पकोड़े जो बनाते हैं ना हम, इनमें एक अलग ही टेस्ट होता है, बहुत ही अच्छा अपना टेस्ट होता है खाने में, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है।
कढ़ी जो हमारी बन चुकी है, गैस की फ्लेम अब अब ऑफ़ कर देंगे और इस कढ़ाई को दूसरी साइड रख देंगे। अब जो इसका तड़का तैयार कर लेंगे, ये आप ऐसे भी बना के खा सकते हो, पर जब तड़का इसमें डाल देते तो इसका जो टेस्ट है ना वो तीन गुना बढ़ जाता है। थोड़ा सा ऑयल ले लिया है सेम उसी कढ़ाई में हमने जो एक्स्ट्रा ऑयल था वो निकाल दिया है और थोड़ा सा ऑयल रख लिया है। ऑयल अच्छा गर्म हो जाएगा। आधी चम्मच जो है जीरा ले लेंगे इसमें हम। आधी चम्मच से थोड़ा सा कम यहाँ हींग डाल रहे हैं, क्योंकि इस रेसिपी में हींग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है हमें, क्योंकि हींग जो है इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देती है, इसीलिए हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है हमें। चार लाल मिर्च ले लिए साबुत। बिल्कुल गैस के फ्लेम जो है आप स्लो रखना, वरना ये बहुत ही जल्दी जल भी जाती हैं। और है ना लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देंगे। गैस, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर गैस की फ्लेम बंद करने के बाद बिल्कुल इसको अपने आप में ही भून लेंगे ये। गैस बंद करने के बाद भी इतनी हीट रहती है इनमें कि अच्छा अच्छे से भून जाती है। और जो तड़का हमने तैयार कर लिया है उसको इस कढ़ी पे डाल देंगे। हमारी कढ़ी जो है एकदम परफेक्ट बन चुकी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। फ्रेंड्स, ये आपको इतनी पसंद आएगी, आप एक बार बनाओगे तो बार बार बनाओगे, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करना मेरे कहने पे। इसको आप पूरी, पराठे, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हो, बच्चों को भी पसंद आएगी, सभी को पसंद आएगी। आपको ये मेरी कैसी रेस, लगी रेसिपी ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना। फिर फ्रेंड्स एक नई वीडियो के साथ एक नेक्स्ट रेसिपी में फिर मैं आपको, सॉरी फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट रेसिपी बोल ही नहीं पाई।